यह जन जन में बात पहल गई है सत्ता साचन इस वक्त जो है सिरिफ ऑसिरिफ स्ठाकुर्व पंडित भूमियार ओके बात कोई नहीं किसी भी पार्टी में हमारे पार्टी में भी जो है मन से पूरा दिन में बश्पा रात में भाजपा कि आपके जो विराइख है वे विजय पूर्ट अरे हम कर रहा है सुनने नहीं 100 परसेंट और में सुनना कहीं नहीं 100 परसेंट यह जो सदीयों से चला रहा है राज पात छोड़के लोग नहीं अचने वाले हैं सच्चाई को कबूल यह राजा महराजा यहीं लोग होते हैं आप भूल गए भाईया तेरे नाम जवानी दिवानी कहां चले गए यही लोग तो थे अहिर का बच्चा मिया का बच्चा नुनिया का बच्चा मला का बच्चा यह नारा दे रहा था जवान जी बच्चे हैं बुड़े हो गए समाजवादी का जंडा दोते जोते यह तो नहीं नजवान अपनी जवानी दे रहा है मिलना कुछ नहीं है इस अब जंडारों मर जाएंगे टिकट आके लेंगे वही लोग चलिए राजुभाई हाप पुराने में देखे पूजा प अपने मन से कोई भी तर्क दे रहे बिना मतलब का पूजा पाल बीजेपी को वोट दिया तो वह कह सकती है ती आती कहमाद अश्रफ उनके पती पर उनका आरोप था और का तरफ की हट्रया में चौटे बड़ा बुनियार सुनिये अरे सुनिये वह पीछे की बात ने जा रह सब राजपती के उनके परिवार में उखाण के फेक दिया आप सोच रही है कुछ बच जाए अरे बाई वही गायत्री की वाइफ जो है उनका कुल कर दिया इडी अचा उनके खिलाब भी साजिस कौन लोगों ने किया वही राइबर हैली के बाबु साब लोगों ने वही का परजापती को जेल भिजवाया सारा ड्रामा कराया परजापती निर्दोर्श होते हुए दोशी हुए अब उनकी पतनी को इतना दिन तक अकलेश के आदो ने डोया अमेले बनाया मगर वो ढलित है बैकवाय उनके कितनी चम्ता होंगी सेरकार से लर पाएगे हर चीज का आप अपना अक्तर के दे रहे हो अगर अभे इसओट दे रहे राकेस ऀंग वोट दे रहे नागर अगर आभे सीओश डाकेस इंग वोट दे रहे तो राजपूत है अपनी पहले जान की सुरच्चा करेंगे अपनी माल की सुरच्चा करेंगे फिर उसके बाद गल पार्टी वह मजबूर आदमी देखिए आप भी जानते हैं सब मैं भी जानता हुए मैं कह रहा हूँ दो हजार बाइस से यह सब विधायक थे दो हजार चोबिस आ गया दो साल में तो सब पार्टी नहीं बतली तो चलता गया बचते गये मगर जब टाइट हुए हैं कि मैं रूंग्टा से लिए उहां तक का सब खुल जाएगा और कहीं के नहीं रहेंगे अब को अभी खोल नहीं रहें अभी नीद में हैं जिस दिन जागेंगी ऐसा कि दो तीन महिना और सो अगर नहीं ध्याद कि तो हमों लोग सोई पड़े हैं जंडे की दुकान पर बाइट के वासड़ देन रहे हैं किसी पार्टी में आभी जी मैं योगेंदर यादो समझवादी पार्टी जिला सचिव माउसे हूं तो आप भी यह जवानी तुछ पर कुर्बान वाले नारावले हैं कि नहीं देखिए हम लोग उसमें नहीं रहे हैं सबका अलग अलग बिचार है मेरा विक्तिकत अलग बि कि यह एक लोगतांत्र में बहुत बड़ा इति किया गया है यह विदान परिश्द के और यह राजिससभा के चुनाओ और यह लोगसभा और विदान सबा के उप चुनाओ अक्सर से यह माने जाते हैं आजादी के बाद से ही कि जिसकी सरकार इसका पलड़ा भारी रहेगा और रहा भी है हमेशा और आपकी सासन सत्ता का होता है और सासन सत्ता ने जो मिलब के तंतर लगा एक बिदायकों को दबाओ देके उल्टा क्रॉसिंग किया गया है इस इसको मानना पड़ेगा और कहीं से कोई गलती पार्टी के नेतों तो पार्टी उसमें गाइट करेंगे द करेंगे तो कोई मजबूरी में मतलब यह नहीं होता है एक अगर चला गया तो पूरे प्रदेश के मलब ठाकुर को अब गता दीजिए कि यह हो गया वह यह नहीं का लेकिन आपसे सिर्फ यह कह रहा हूं कि ऐसा तो नहीं है कि इस मोहाने पर यह तो आप कह सकते है कि चुना तर उत्तर प्रदेश या दूसरे राज्यों के नेताओं के दिमाग में यह बात चली गई है कि भारती जनता पार्टी को हराना मुश्किल है इनसे लड़ना मुश्किल है तो चलो भाईया वहती गंगा में हम भी हाथ दोए क्या जरूरत है यह लहरों के खिलाफ तरने में अगर बिबक्च की भूमिका आब निभाते हैं तो आपको लड़ना ही होगा लोग तंत्र में आप आपको याद होगा 77 के समय में इतना बड़ा कॉंग्रेस भी इतनी बड़ी पार्टी थी जिसके खिलाफ लोगों ने लड़ा इस होज़े से कना की भाज़पाई